आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन है, एक ग्लास बीकर है, ठीक है, वो पार्शियली फिल्ड विथ वाटर है इन अ सिंक, ठीक है, और उसका मास है 390 ग्राम उस बीकर का, और इंटीरियर वॉल्यूम जो है वो 500 सेंटीमीटर क्यूब क्यूब हो गई है, ठीक है। When water starts filling the sink, it is found that if the beaker is less, जब ये वाटर ये सिंक को फिल हो रहा है ना, तब क्या देखा गया, ये बीकर अगर हाफ फुल है वो फ्लोट करेगा, लेकिन वो हाफ से ज़्यादा फुल हो गया तो वो क्या करेगा, वो सिंक के बॉटम में रह जाएगा। जितना वाटर राइज होगा ना सिंक में, उतना वो सिंक में वो बॉटम में रह जाएगा। तो हमें क्या फाइंड करना है, density of the material which the beaker is made. तो डेंसिटी ऑफ द ग्लास, मतलब बीकर तो ग्लास से मेड होता है, तो हमें ये मान लेते हैं density of the glass is rho g. इसको हमको फाइंड करना है। क्या दिया हुआ है, मास ऑफ ग्लास, मतलब बीकर का मास दिया हुआ है 390 ग्राम, और इंटीरियर वॉल्यूम मतलब बीकर का वॉल्यूम भी दिया है 500 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। जब वो हाफ फिल था, at half filled condition, at half filled, तो बीकर का वेट कितना था, देखो वेट हमेशा एक फोर्स होता है, तो वेट क्या हो गया, मास इनटू ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, ठीक है। तो मास कितना था, वो, वो, वो हाफ फिल्ड कैसे था, वाटर के साथ हाफ फिल्ड था, ठीक है। तो मास तो हम लोग नहीं जानते हैं, तो क्या हो जाएगा, ये रो इनटू बीकर का वॉल्यूम बाय 2, ठीक है, ये इंटू जी, ओके। तो ये हाफ फिल जब था तब, तब का वेट है, ओके। अब देखो क्या होगा, तो टोटल वेट क्या हो जाएगा, total weight of beaker and water क्या हो जाएगा, ये ग्लास का वेट है एम जी इंटू जी, ठीक है, प्लस ये वाला हो जाएगा जब वो हाफ फिल था, ठीक है। तो अब इसको लिख दो M G into G plus रो डब्ल्यू मतलब ये डेंसिटी ऑफ वाटर है और हाफ वाटर हाफ फिल मतलब बीकर का वॉल्यूम ही हो गया, ठीक है। तो बीकर हाफ फिल का वॉल्यूम इंटू जी, जी है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, ओके। अब देखो सिंक में है तो ये मान लो एक सिंक, यहाँ पे वो बीकर रखा हुआ है, ठीक है, वो बीकर रखा हुआ है। अब ये सिंक में पानी, पानी आ रहा है, ठीक है, ठीक है, ये पिंक पानी से फिल्ड अप हो रहा है। तो क्या हो जाएगा, ये बीकर तो ये क्या बोला, बीकर हाफ फिल रहेगा तो फ्लोट करेगा, तो बीकर अब क्या होगा, अब बीकर फ्लोट करेगा, राइट। तो हाफ फिल होगा तो बीकर फ्लोट करेगा, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। बीकर में मान लो पानी हाफ फिल्ड है तो फ्लोट करेगा, ओके। तो ये वाटर के लिए एक फोर्स, ये इसको बायोएंट फोर्स कहते हैं, और यहाँ पे एक फोर्स ऑलरेडी प्रेजेंट है, ठीक है, जो बीकर और ये जो वाटर का फोर्स, तो ये जो बायोएंट फोर्स है ना, इसको हम एफ बी बता रहे हैं, ठीक है। तो ये बायोएंट फोर्स कैसे एक्सप्रेस किया जाए, density of water into volume of this beaker, ठीक है, volume of this material, sorry volume of this beaker नहीं, मटेरियल का ग्लास का वॉल्यूम, तो ग्लास का वॉल्यूम तो हम लोग नहीं जानते, तो mass of glass by density of the glass, ठीक है, ये हो गया वॉल्यूम इंटू ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, ठीक है, प्लस और क्या है, और ये वाटर भी है यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, डेंसिटी ऑफ वाटर, इस वाटर का, ठीक है, इंटू वॉल्यूम ऑफ बीकर, ठीक है, इंटू वॉल्यूम ऑफ बीकर मतलब यहाँ पे हाफ फील्ड है, वो हाफ फील्ड वाटर का भी वॉल्यूम होगा, ठीक है, इंटू ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हो गया, ओके। अब ये बायोएंट फोर्स जो है ये वेट के, वेट ऑफ द बीकर और वाटर का जो वेट है वो इक्वल है, ठीक है, क्योंकि देखो ये तो ये वेट तो इधर से एक्ट कर रहा है, ये वेट, ये फोर्स इधर से एक्ट कर रहा है, ठीक है, बैलेंस रखने के लिए, फ्लोट रखने के लिए, ताकि ये फ्लोट करे, ठीक है। तो अब इसको बैठा दो, M G by rho जी, बस सब्स्टिट्यूट कर दो और कुछ नहीं। अब इसका देखो ये यहाँ पे है, सब्स्टिट्यूट करो, और हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है रो जी, राइट, ये वाला, ओके। तो यहाँ से फिर सिंप्लीफाई करो, देखो रो जी आ जाएगा Density of water into mass of the glass by mass of the glass minus half of density of water into volume of beaker. ठीक है, अब चलो बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो। डेंसिटी ऑफ वाटर हम लोग क्या जानते हैं, वन ग्राम पर सीसी, ये जानते हैं ना। One, one into mass of glass क्या है, थ्री नाइन्टी, क्वेश्चन में दिया था थ्री नाइन्टी ग्राम है, थ्री नाइन्टी माइनस ये फिर से वन, और वॉल्यूम ऑफ द बीकर क्या था, फाइव हंड्रेड था, फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर क्यूब। अब इसको कैलकुलेट करो, देखो ये आ जाएगा two point seven eight gram पर सेंटीमीटर क्यूब। ये है हमारा रिक्वायर्ड डेंसिटी। ठीक है, I hope you like my video, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।